Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं एक केस के बारे में और ये केस आपका प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज से रिलेटेड है, ठीक है। और ये जो केस है इसका नाम है Westerfeild-van Dam केस, ठीक है। तो इसके बारे में पूरा डिटेल में आज हम जानेंगे। एंड यहाँ पर बेसिकली जो प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज है वो किसने दिया था उनके बारे में ही बात करेंगे। बेसिकली ये जो है कुछ आपके जो एविडेंसेस होते हैं उनके एक्सचेंज से रिलेटेड होता है, तो उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में आज हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जो आपका प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज है ये firstly enunciated by French scientist Edmond Locard. जो आपके एडमंड लोकार्ड थे, सर एडमंड लोकार्ड जो कि फ्रेंच साइंटिस्ट थे, इन्होंने ही सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज के बारे में बताया था, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, बाकी ये बहुत सिंपल सा पॉइंट है, आप सभी को पता भी होता है इसके बारे में। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं अपने केस की तरफ। तो ये केस क्या था, एक सेवन इयर्स ओल्ड एक गर्ल थी जिसका नाम था डेनियल वैन डैम। ये एक लड़की थी सात साल की जो कि सैन डिएगो कैलिफोर्निया में रहती थी। ये जो है सेकेंड फेब को रिपोर्ट कराई गई थी कि ये मिसिंग है, ये अपने घर पे नहीं पाई गई थी, तो इनकी रिपोर्ट कराई गई थी कि ये मिसिंग है। फिर जब पूरी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन वगैरह हुई तो कुछ टाइम के बाद में ट्वेंटी सेवन फेब को इनकी बॉडी मिली थी। तो यहाँ पर सेकेंड फेब से लेकर के ट्वेंटी सेवन फेब तक बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका था, जिस वजह से जो बॉडी थी वो पार्शियली डिकम्पोज हो चुकी थी और उसको नॉर्मली पहचानना उतना आसान नहीं हो पा रहा था। तो इस वजह से जो इन्वेस्टिगेटर थे वो प्रॉपरली जो कॉज ऑफ डेथ था, जिस वजह से उस लड़की की डेथ हुई थी, वो नहीं पता कर पाए थे। और यहाँ पर सेक्सुअल असॉल्ट का केस था या नहीं था ये भी नहीं पता चल पाया था। लेकिन यहाँ पर जो इनके टीथ्स मिले थे, जो इनके डेंटल रिकॉर्ड्स थे, उसके बेसिस पर उनकी आइडेंटिटी का पता लगा लिया गया था कि ये जो है आपकी जो बॉडी मिली है ये डेनियल वैन डैम की ही बॉडी है, ठीक है। तो इस तरह से इनकी बॉडी का तो आइडेंटिफिकेशन हो गया था, लेकिन अभी ये नहीं पता चल पाया था कि क्या ये केस था। तो उसके लिए अभी हम आगे मूव करते हैं। तो जब यहाँ पर पूरी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन चल रही थी तो उसी टाइम पर इनके एक नेबर थे जो पड़ोसी पड़ोस में रहते होंगे एक, उनका नाम था डेविड वेस्टरफील्ड। इन पर सबसे पहले सस्पेक्शन गया था। जब पूरी इन्वेस्टिगेशन चल रही थी तो उस समय सबसे पहला जो सस्पेक्ट गया था वो इन्हीं पर था कि डेविड वेस्टरफील्ड जो कि इनके एक नेबर थे, इन पे सबसे पहला सस्पेक्शन गया था। और इन्होंने इनकी जो एक रिक्रिएशनल व्हीकल था, रिक्रिएशनल व्हीकल का मतलब होता है एक तरह की वैन होती है जहाँ पर आराम से आप स्टे कर सकते हैं। स्टे कर सकते हैं मतलब वो एक तरह का आपका मोटर होम होता है, एक तरह से घर ही होता है जिसमें आपके व्हीकल आपका मूवमेंट हो सकता है, ठीक है। तो वो एक तरह का आपका रिक्रिएशनल व्हीकल था, उसमें ये रहते थे, उसमें ये कैम्प करते हुए पाए गए थे, जिसकी वजह से इन पे सस्पेक्शन सबसे पहले गया था। And he was convicted of her kidnapping and murder. इनको जो है किडनैप और मर्डर करने के केस में इन पर कन्विक्शन, इन पर कुछ चार्जेस भी लगाए गए थे, इनको पनिशमेंट भी मिली थी, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ ये तो ऐसे हम नहीं कह सकते कि इन्होंने क्राइम किया है तो उसके लिए प्रॉपर हमें कुछ एविडेंसेस चाहिए हैं। तो इनकी जो रिक्रिएशनल व्हीकल थी इसमें बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस, माइन्यूट से एविडेंसेस देखने को मिले थे जिसकी हेल्प से ये पता चला था कि यही आपके प्रॉपर इस पर्टिकुलर केस के कल्प्रिट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब सारी की सारी इन्वेस्टिगेशन चल रही थी तो उस टाइम पर सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड फेब को पुलिस ने वेस्टरफील्ड को अरेस्ट कर लिया था डेनियल्स की किडनैपिंग, जो आपकी डेनियल वैन डैम थी उनकी किडनैपिंग के लिए। और यहाँ पर इन्होंने अरेस्ट इस बेसिस पर किया था कि इनको two small stains of Daniel Van Dam's blood were found on his clothing and his motor home. जो इनकी मोटर होम यानी कि जो इनकी रिक्रिएशनल व्हीकल थी उनके उस व्हीकल के अंदर इनको दो स्मॉल स्टेन्स, ब्लड के स्टेन्स मिले थे जो डेनियल वैन डैम थे उनके, ठीक है। तो इस बेसिस पर इनको मतलब इनको अरेस्ट किया गया था, किडनैपिंग का चार्ज लगा था। तो ये तो अभी तक आपका पूरा प्रॉपर नहीं हो पा रहा था। अब जब इन्होंने और ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करी थी इनकी रिक्रिएशनल व्हीकल की, तो वहाँ पर ये काफ़ी सारे यहाँ पर इनको एविडेंसेस देखने को मिले थे। ये एविडेंसेस जैसे कि Daniel's blood stain on Westerfield's jacket, जो वेस्टरफील्ड की जैकेट थी उसके ऊपर डेनियल के ब्लड स्टेन देखने को मिले थे, और साथ में जो इनकी मोटर होम थी उसके फ्लोर पर भी डेनियल के ब्लड स्टेन मिले थे। उसके अलावा डेनियल के फिंगरप्रिंट्स भी जो वेस्टरफील्ड की मोटर होम थी उस पर देखने को मिले थे। इसके साथ में जो डेनियल वैन डैम का फैमिली डॉग था, जो डॉग था इनका, उसके हेयर देखने को मिले थे वेस्टरफील्ड की मोटर होम में, और साथ में जो बेड कंफर्टर होता है उस पर भी उसके डॉग के हेयर्स वहाँ पर देखने को मिले थे। उसके अलावा जो डेनियल से रिलेटेड उनके हेयर्स थे, तो जो डेनियल के हेयर्स थे वो भी वेस्टरफील्ड के जो होम बेड था, जो होम उनका व्हीकल था, वहाँ पर जो बेड पड़ा हुआ था उसकी बेडशीट पर भी उनके हेयर्स देखने को मिले थे। साथ में जो बेडशीट के फाइबर्स थे, जो बेडशीट की एक्रेलिक फाइबर्स थे, वो भी डेनियल्स की बॉडी पर, जो डेनियल थी, डेनियल वैन डैम थी, उनकी बॉडी पर देखने को मिली थी।
और यहाँ पर ये जो भी फाइबर्स थे ये वेस्टरफील्ड की होम व्हीकल जो थी, जो उनकी रिक्रिएशनल व्हीकल थी, उसके अंदर जो बेड के ऊपर बेडशीट पड़ी हुई थी वो वाले फाइबर्स थे, ठीक है। तो इन सारे एविडेंस के बेसिस पर ये डायरेक्टली लिंक हो रहा था कि ये सारी की सारी चीज़ें आपकी रिक्रिएशनल व्हीकल जो था वेस्टरफील्ड का उसी से लिंक है और वो व्हीकल वेस्टरफील्ड का है, तो ये केस जो है, ये जो क्राइम है, ये वेस्टरफील्ड ने ही किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितने छोटे-छोटे से माइन्यूट से आपके एविडेंसेस हैं, जैसे कि आपका ब्लड स्टेन हो गया, आपके फिंगरप्रिंट हो गए या आपके हेयर्स हो गए। तो ये सारे के सारे कुछ ऐसे एविडेंसेस होते हैं जिनका नॉर्मली एक्सचेंज हो जाता है। जब कोई भी चीज़ आप चाहें ना चाहें अगर कुछ टच करते हैं तो आपके फिंगरप्रिंट्स भी ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो ये चीज़ होती है आपकी law of exchange, principle of exchange. Exchange का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह पर चीज़ों का ट्रांसफ़र होना। तो यहाँ पर जो आपके हेयर हैं वो एक बॉडी से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र होना, जो आपकी फाइबर्स थे बेडशीट का एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होना, ब्लड का एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होना, फिंगरप्रिंट्स का ट्रांसफ़र होना, उनका बेसिकली एक्सचेंज होना। तो ये सारा का सारा आपका एक्सचेंज, आपका जो प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज होता है, ये आप इस तरह से देख सकते हैं कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपका एक बेस है forensic science के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज होता है इसी के बेस पर आपने देखा कि ये पूरा का पूरा केस सॉल्व हुआ था। क्योंकि यहाँ पर अगर ये प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज का फॉर्मूला काम ना करता तो उस कंडीशन में हमें कोई एविडेंस ही नहीं मिलता, और जब हमें एविडेंस ही नहीं मिलेगा तो हम किसी भी केस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सो ये चीज़ I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गई होगी कि बेसिकली जो आपका प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज है वो किस तरह से एप्लीकेबल होता है आपके forensic science में या फिर कहें किसी भी केस को सॉल्व करने में, ठीक है। तो ये यहाँ पर अभी आपको इतने सारे एविडेंसेस तो मिल गए थे, तो यहाँ पर पूरा आपके पास प्रॉपर आपके पास एविडेंस आ गया था, प्रूफ आ गया था कि ये जो केस है, जो क्राइम है, ये वेस्टरफील्ड ने किया है, ठीक है। तो इस बेसिस पर पूरा यहाँ पर प्रॉपर आपका जो कोर्ट केस चलता है वो सब कुछ चला था। एंड लास्ट में इनको पनिशमेंट दे दी गई थी सेंटेंस टू डेथ की, इनको सेंटेंस टू डेथ की पनिशमेंट यानी कि कैपिटल पनिशमेंट दी गई थी। तो ये पूरा का पूरा इस तरह का केस था। I hope यहाँ तक आपको केस अच्छे से समझ में आ गया होगा। और जो आपके बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं forensic science का, जो कि एक्सचेंज है, आपका प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज एक लॉ होता है, इसको किस तरह से किसी भी क्राइम केस से या फिर forensic science से लिंक करते हैं वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो I hope यहाँ तक आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। एंड I know आपको थोड़ा सा वॉइस में प्रॉब्लम आ रही होगी, वॉइस क्लैरिटी में प्रॉब्लम आ रही होगी, उतना क्लियर नहीं सुनाई दे रहा होगा क्योंकि मेरा थोड़ा सा कोल्ड का इशू है, थोड़ा सा हेल्थ इशू, उतना प्रॉपर मैं ठीक नहीं हूँ, फिर भी मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। सो आई होप थोड़ा सा आप बियर कर सकते हैं इसको, तो थोड़ा सा बियर कर लीजिएगा, इतना कुछ खास प्रॉब्लम नहीं हो पा रही होगी, ठीक है। सो ये हो गया। एंड आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे Facebook page and Telegram channel पर, BLOGGER पर ज़रूर से विजिट करेगा। वेबसाइट मैंने इस पर काफ़ी सारे अपग्रेडेशन किए हैं, वहाँ पर आपको बहुत सारी पी डी एफ्स भी अवेलेबल होंगी, सारे के सारे वीडियोस भी वहाँ पर अवेलेबल है और quiz तो वहाँ पर ऑल्टरनेट बेसिस पर आपको मिलती ही है, ठीक है। तो हमारी जो वेबसाइट है वहाँ पर एक बार विजिट ज़रूर से करिएगा, आपको बहुत कुछ वहाँ पर इन्फॉर्मेटिव मिलने वाला है, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुंच जाए। एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा for daily updates. And thank you so much for joining me here.